आप नींद में कई नकारात्मक चीजों या सकारात्मक चीजों को बढ़ा सकते हैं, ये बहुत आसान है, बस नींद की साथना, तो एक अलाम से अचानक जागना, जीवन जीने का सबसे अच्छा तरीका नहीं है. आप मेंसे कितने लोग किसी दिन सुभा उठने के बाद बेवज़े, बहुत बुरा महसूस करते हैं, बिल्कुल बेवज़े, अगर साल में कम से कम दो तीन बार भी ऐसा हो रहा है, अगर ऐसा है, तो आपको सोने से पहले कुछ चीजें करनी चाहिए, ये बहुत ही आत्मक चीजों या सकारात्मक चीजों को बढ़ा सकते हैं, आप नींद में सुखदता ये अप्रेता को बहुत कुछलता से बिना रुकावट के बढ़ा सकते हैं, आप दिन में भी उन्हें बढ़ा सकते हैं, पर कई रुकावटे होंगी, वो बहुत कुछलता से नहीं होता पर अगर आप किसी निश्चित तरह से सोने जाते हैं और सुभा बहुत बुरा महसूस करते वे उठते हैं बिलकुल बेवजा तो मतलब आप रात में बहुत कुशलता से चीजों को सेते हैं खराबंडों को बात सर्फ मानसे का शांती की नहीं है ये समय के साथ बड़ी शारेरिक समस्याएं पैदा कर सकता है ये महत्वपूर्ण है कि आप इन चीजों को अपने जीवन से हटाएं तो रात को सोने से पहले आपको कुछ चीजों का ध्यान रखना चाहिए अगर आप मास और वैसा भोजन करते हैं तो उसे सोने से कम से कम तीन से चार घंटे पहले खाएं ताकि पाचन पूरा हो जाए सोने से पहले थोड़ा पानी पी कर सोने जाए आप देखेंगे कि इसी से वो ठीक हो जाएगा एक आसान चीज की जा सकती है वो है स्नान हमेशा सोने से पहले नहाएं इससे काफी फर्क पड़ता है इस मौसम में ठंडे पानी से नहाना मुश्किल हो सकता है तो आप गुनगुने पानी से नहाएं रात को गरम पानी से नहाएं गुनगुना पानी लें ये आपको सजग बनाता है आप सोचेंगे, अरे मैं सो नहीं पाऊंगा, कोई फर्क नहीं पड़ता, आप 15-20 मिनटे आदे घंटे बाद सोएंगे, मगर नींद बहतर आईगी, क्योंकि इससे कुछ चीजें हट जाएंगी जब आप नहाते हैं, तब सिर्फ तवचा की गंदगी नहीं हटती, क्या आपने देखा है, जब आप बहुत तनाव और चिंता में होते हैं, तब सिर्फ नहाने से ऐसा लगता है, मानो बोज लगभग उतर गया हो, क्या आपने ये नहीं देखा है, तो ये सिर्फ तवचा की स सफाई नहीं है, पानी के शरीर पर गिरने से बहुत सारी चीज़ें होती है, सनान एक बहुत बुन्यादी भूत चुद्धी है, क्योंकि आपका शरीर सतर प्रतिशत से अधिक पानी है, अगर आप उस पर पानी गिराएं, तो एक तरह का शुद्धी करण होता है, जो त्वच करते हैं, साधारन खाने का तेल, लिंसीड ओयल, राइस ब्रैन ओयल या तिल का तेल, आपके पास क्या है, ओलिव ओयल, ठीक है, रुई की बाती के साथ कोई भी जैविक तेल लेकर, एक छोटा दिया उस कमरे में कहीं जला लें, जहां आप सोते हैं, आप देखेंगे कि ये चीजें बिलकुल गायब हो जाएगी, अगर आप कोई मंतर जब सकें, या सोने से पहले रात को योग अभ्यास कर सकें, तो बिस्तर पर बैठ कर उसे करें, अगर आप ईशा क्रिया करना चाहते हैं, तो वो नेक पर उपलब्ध है, आम तोर पर भारत में आप से कहा जाता है कि सोते समाय अपना सिर उत्तर दिशा की ओर नहीं रखना चाहिए, आपको पता है? अगर आप रात में उत्तर की ओर सिर करके सोते हैं, जब आप लेटे हुए होते हैं, तो धीरे धीरे खून आपके दिमाग की ओर बढ़ने लगेगा. जब दिमाग में रक्त संचार बढ़ जाएगा, तो आप शांती से नहीं सो पाएंगे. अगर आपके दिमाग में किसी प्रकार की भीतरी कमजोरी है, या आप अधिक उम्र के हैं, तो आप नींद में मर सकते हैं, हैमरेज हो सकता है, क्योंकि ज्यादा खून दिमाग में घुसने की कोशिश करता है, जहां खून की नसें बाल जैसी होती हैं, और चुम्बकी शक्त कुछ ज्यादा खून भेचती है, सीधे खड़े होते समय ऐसा नहीं होता, जैसे ही आप लेटते हैं, सिर की ओर ये खिचाव इतना तीवर होता है, कि खून धीरे धीरे दिमाग की ओर जाने की कोशिश करता है, तो इससे बचने के लिए, ये सिर्फ उत्तरी गोलार्थ के ल इसे अपने मन में रखें, कि आप सच में नाशवान हैं, ठीक है, सिर्फ शब्दों में नहीं, सच में, आप अभी मर सकते हैं, आप युवा हो या बूड़े, कोई फट नहीं पड़ता, आप अभी मर सकते हैं, हाया ना, सोने से पहले, बिस्तर पर बैट कर सोचें, कि ये आपकी मृत्युशया है, आपके पास जीने के लिए सिर्फ एक मिनिट और है, पीछे मुड़कर देखें, कि आपने आज जो किया, क्या वो सार्थक है, सिर्फ ये आसान अभ्यास करें, और आप नहीं जानतें, कि ये असल में कब होगा, आप मृत्युशया पर बैठे और कई तरह की चीज़ें आपसे जुड़ी होंगी, किसे पता वो कैसे होगा, पर रोज इसका आनंद लें, कि आप अपनी मृत्युशया पर बैठे हैं, पीछे मुड़कर देखिए, कि आज मैंने इन 24 घंटों में जो किया है, क्या वो सार्थक है, क्योंकि अब मैं मर रहा अगर आप ऐसा करेंगे, तो आप एक सार्थक जीवन जीएं, मिरव विश्वास कीजिए, तो रोज रात को सोने से पहले, आप सभी को ऐसा करना चाहिए, आखरी तीन मिनट, जो भी चीज़ें आपने इकठा की हैं, शरीर, मन की बातें, चीजें, छोटी चीजों को अंदे क्योंकि वो बहुत महत्वपूर्ण है, तो आपका तखिया, आपकी चपल, अगर आपके रिष्टे हैं, सब कुछ जो आपने इकठा किया है, उसे एक और रख कर सोईए, अगर आप इस थिती में सोईगे, तो आप अधिक रोश्णी, अधिक उर्जा, और आपकी कल्पना से भी अधिक संभावनाओं के साथ जागेंगे, बस जीवन के रूप में सोईए, पुरुष एस्तरी के रूप में नहीं, इस या उस रूप में नहीं, सब कुछ नीचे रख दीजे, बस, ये बहुत आसान है, सिर्फ मीन्द की सादना, कम से कम इतना आपको करना चाहिए, तो आप जैसी ध्वनियों में जाकते हैं, वो कई रूपों में आपके दिन की प्रकृती और आपके जीवन का भविश्य तय करेंगी, तो एक अलाम से अचानक जागना जीवन जीने का सबसे अच्छा तरीका नहीं है, अच्छा होगा कि अगर आपकी नीद, जिस तरह का भोजन आप करते हैं, और जिस तरह के विचार और भावनाएं अपने अंदर रखते हैं, और आपने अपने शरीर में जीवंत्ता का जो स्तर बनाय रखा है, उससे तै होगा कि आपको कितनी नींद की जरूरत है, मान लीजे आपको तीन, माफ कीजे, मान लीजे आपको आठ या बारा घंटे की नींद की जरूरत है, मैंने गलत संख्या बोल दी, आपको जितनी भी न और मान लीजिए आपको संदे है कि आप जाक पाएंगे या नहीं, तो अगर आपके पास कोई मंत्र है, अगर आप किसी वैराग्य मंत्र से जुड़ गए हैं, तो आप उसका इस्तिमाल कर सकते हैं। ये बाईं तरफ से शुरू होता है, तो आपको पता है, भारत में आपसे कहा जाता है कि आप जब जागें, तो आपको दाहिनी तरफ करवट लेकर उठना चाहिए, बता है, अगर आप बाईं तरफ करवट लेकर उठेंगे, तो आपके साथ खराब चीजे होंगी, खराब ची जीता में एक उछाल आता है, इसलिए भारत में कहा जाता है, देखे, ये चीज़ें जीवन का हिस्सा थी, इन्हें आप छोड़ रहे हैं। जीता में एक उछाल आता है, आप एसा करते हैं, तो शरीर तुरंट जाग जाता है, अगर आपको नीन दा रहे हैं, तो ऐसा करके देखे, सब कुछ जागरित हो जाता है, तो सुभा शरीर को हिलाने से पहले, आप उसे जगाईए, और फिर इसे अपनी आखों पर रखिए, त तुरंट आपकी आखों और आपकी इंद्रियों के दूसरे पहलूँ से जड़ी नसें, जागरित हो जाईए, शरीर के हिलने से पहले, शरीर और दिमाग को जागरित होना चाहिए, इसके पीछे यही मकसद है, समझे? तो आप ऐसा कीजिए और फिर अपनी दाहिनी और करव कल सुबह, लगभग, धाई लाख लोग नहीं जागेंगे, प्राकृतिक मृत्यू के कारण, मान लीजे आप कल सुबह जागे, आपकी गैरंटी है? क्या आप गैरंटी कार्ड के साथ आएं? कोई गैरंटी कार्ड नहीं, तो मान लीजे आप जाग जाते हैं, बस इतना कीज मैं बता रहा हूँ, यह आपके आध्यात्मिक प्रक्रिया का एक सरल पहला कदम है, कल सुबह, जब आप जागे हैं, तब जाचिये, आप वाकई जगे हैं या मर गए? अगर आप जगे हैं, तो एक छोटा सा जश्न तो बनता है, आपको उड़कर नाचने की जरूरत नहीं ह कम आप मुस्करा सकते हैं, कि अब भी जीवित हैं, धाई लाख लोग मर गए, वो आपकी और मेरी तरह थी, उड़ गए, कहीं भी देखिये, वो नहीं मिलेंगे, यहां मैं अब भी जीवित हूँ, एक बड़ी मुस्कराहट, आप देंगे, मैं मैं मैनेज करनी की बात कर रह अगर ढाई लाख लोग मर गए, तो कम से कम, तीस से पचास लाख लोगों ने अपना कोई प्रेजन खो दिया आप उन तीन, चार, पाँच लोगों को देखिए, जो आपके लिए माइने रखते हैं, वो सभी आज जिन्दा हैं, एक और बड़ी मुस्कराहट, देंगे या नहीं, जिन्दा अगर मान लीजिए, अभी हम आपके सिर पर बंदूक रख देते हैं, क्या आप रात महसूस करेंगे? नहीं, आप डर जाएंगे, या न, तो जीवित होना इतना कीमती है, है की नहीं? आपका जीवित होना इतना कीमती है, तो कल सुभा, धाई लाख लोग रात में मर गए, मगर आप अब धी जीवित हैं, क्या इसके लिए कम से कम एक बड़ी मुस्कराहट नहीं होनी चाहिए? और सभी लोग जो आपके लिए माइने रखते हैं, वो सब आज जीवित हैं, एक और बड़ी मुस्कराहट झाल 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 झाल